हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel stock market today पे। मैं हूं आपका दोस्त विपुल और आज से आपके लिए शुरू कर रहा हूं IPL. जी हां, intraday playing levels for Nifty and bank Nifty daily video record होगी और आपके लिए नौ बज के पंद्रह मिनट पे डेली वीडियो आपको मिल जाएगी। हफ्ते में एक दिन लाइव सेशन करने की कोशिश करेंगे। कुछ स्केड्यूल में चेंजेस हैं गाइस, तो जैसे ही कोई चेंजेस होते हैं आपको अपडेट कर दिए जाते हैं। और ऐसे अपडेट्स पाने के लिए आपको Telegram Channel को ज्वाइन करना होगा जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो जाइए अभी Telegram Channel को ज्वाइन कीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ाते हैं, देखते हैं बाजार में क्या हुआ, Nifty आज कहाँ परफॉर्म की, कैसा परफॉर्म की, कल Nifty कैसे परफॉर्म कर सकती है, bank Nifty कैसे परफॉर्म कर सकती है। इस वीडियो का मकसद है दोस्तों आपसे ऐसे लेवल्स को शेयर करना जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ये मेरी अपनी स्टडी है, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, तो प्लीज़ अपनी स्टडी अपनी ऑब्जर्वेशन करने के बाद ही ट्रेड लें। ये बिल्कुल भी कोई रिकमेंडेशन या सजेशंस के लेवल नहीं है। मुझे कैसा लग रहा है बाजार, मैं आपसे अपने व्यू शेयर कर रहा हूँ। और दोस्तों यूट्यूब का एक एल्गोरिथम है कि जिस वीडियो के ऊपर बहुत सारे लाइक्स या कमेंट्स होते हैं, यूट्यूब को लगता है उस वीडियो में लोगों का इंटरेस्ट है, वो वीडियो काम की है। तो अगर आपको लगता है मेरा कंटेंट क्वालिटी का है, आपको लगता है मेरी मेहनत आपके काम आ सकती है, आ रही है, किसी और के काम आ सकती है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आपका सिर्फ एक सेकेंड ही लगेगा लाइक करने के लिए, और कमेंट कर दीजिए अगर आप चाहते हैं उसमें कोई अपने कमेंट्स करने के लिए। आपकी कमेंट्स को मैं पर्सनली रीड करता हूँ, मेरी कोई टीम रीड नहीं करती है। सबको पर्सनली लाइक करता हूँ, सबको पर्सनली रिप्लाई करता हूँ। चलिए वीडियो आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं बाजार में क्या है आपके लिए। सबसे पहले एक नजर डाल लेते हैं आज के गेनर्स के ऊपर। दोस्तों बाजार एक रेंज में रहा, बाजार के नीचे भी गया, बाजार ऊपर भी रहा, बहुत ही वॉलेटाइल रहा। लोगों को समझ में नहीं आया कि बाजार 18,000 से नीचे बंद होगा या बाजार 18,000 से ऊपर बंद हुआ। जहां कल की क्लोजिंग थी बाजार ने वहीं क्लोज करने की कोशिश की है। आज का सरप्राइज पैकेज रहा आईसीआईसीआई बैंक, जो पूरे साढ़े ग्यारह परसेंट बढ़ के बंद हुआ। दूसरा सरप्राइज रहा एक्सिस बैंक, जिसकी वजह से bank Nifty ग्रीन में आपको दिखाई दी। उसके बाद बढ़ने वाले रहे ओएनजीसी जो 2.71% बंद हुआ, टेक महिंद्रा बढ़ा 0.89%, JSW steel 0.85, State Bank of India another Nifty stocks with the good weightage 0.83% बंद हुआ है। और बाकी सब सिप्ला, हिंडाल्को, महिंद्रा महिंद्रा, हिंदुस्तान लीवर में एक बाउंस बैक देखने को मिला। बट लूजर्स में कौन रहा जो बाजार को नीचे ड्रैग कर रहे थे? बीपीसीएल। बीपीसीएल फिर से गिरा 3% के आसपास में, बजाज फिनसर्व गिरा 3%, स्टेट बैंक लाइफ इंश्योरेंस गिरा 3%, Bajaj auto, Tata Motors, Wipro, HCL Tech, Hero MotoCorp और इनकी लाइन लग गई। गाइस आज बाजार कैसा परफॉर्म किया एक बार चार्ट के ऊपर चल के देखने हैं। अगर आज की कैंडल को देखा जाए तो जहां कल की क्लोजिंग थी गाइस, वहीं क्लोजिंग आज भी हुई है। कल की क्लोजिंग क्या थी? 18,144 के आसपास, 18,144 के आसपास में अक्टूबर Nifty कल बंद हुई थी। और आज की जो Nifty की क्लोजिंग है वो है 18,150, मतलब कल था 18,144.55 और आज की क्लोजिंग है 18,150। मतलब हाल फिलहाल बाजार वहीं बंद हुआ है जहां कल बंद हुआ था, बट बाजार ने एक नया लो दिया। तो बाजार के पैटर्न को देखने की कोशिश किया है तो देखते हैं बाजार कैसा परफॉर्म कर रहा है। चलिए इसके कलर को चेंज कर लेते हैं ताकि आपको दिखाई दे।
बाजार एक लोअर लो बना रहा है, लोअर हाई बना रहा है बाजार। दोस्तों आपको मालूम ही है जब बाजार एक हायर हाई हायर लो बनाने की कोशिश करता है तो बाजार एक अप ट्रेंड में होता है, और जब बाजार एक लोअर हाई लोअर लो बनाने की कोशिश करता है बाजार एक डाउन ट्रेंड में होता है। यहाँ पे आपको क्लियर कट Nifty के अंदर में एक डाउन ट्रेंड दिखाई दे रहा है जो सपोर्टिव है वॉल्यूम्स के थ्रू भी। वॉल्यूम्स को देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है गाइस। जब बाजार में एक तेजी आती है तो बाजार में उनको वॉल्यूम सपोर्ट करती है, और वॉल्यूम सपोर्ट मूव, चाहे वो अप साइड का मूव हो चाहे वो डाउन साइड का मूव हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पे एक देखने की कोशिश कीजिए, एक डाउन साइड का मूव लगातार बना हुआ है और वहीं वॉल्यूम कांस्टेंट है, मतलब लगातार बाजार में कोई सेलिंग कर रहा है, हायर लेवल्स पे सेलिंग की जा रही है। तो बाजार में समझने की बात है कि जो आज का जो बाजार का लो लगा ये 17,988 के आसपास, 17,988 के आसपास लगा। जो बाजार का आज का हाई रहा वो रहा 18,234 के आसपास। क्या हम इन लेवल्स को ट्रैक कर पाए, क्या हम इन लेवल्स को पकड़ पाए? चलिए चलते हैं अपने trend trading calculator के ऊपर में, वो बहुत ही मैजिकल है गाइस। चलिए देखने की कोशिश कीजिए क्या है हमारे सामने। नजर डालिए ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन लेवल के ऊपर पे 18,225। गाइस ये वो trend trading calculator है जहां मैं कहता हूं कि trend is your only friend. Guys this calculator works brilliantly for Indian markets and for US markets as well. आपको मालूम ही है हम यूएस क्लाइंट्स को भी पढ़ाते हैं, इंडियन क्लाइंट्स को भी पढ़ाते हैं। हाल फिलहाल मुंबई क्लास है 30 और 31 अक्टूबर को, तो जो मुंबई क्लास में आ रहे हैं उनको ये सब चीज़ें फ्री मिलने वाली हैं। मेरा कैलकुलेटर तो फ्री मिलेगा ही मिलेगा, साथ में मेरी बेस्ट डिलीवरी स्टॉक सर्विस जहां पे मैं खुद स्टॉक सेलेक्ट करके उनको महीने में 3, 4, 5 जब भी मुझे अच्छे स्टॉक समझ में आते हैं मैं देने की कोशिश करता हूं, जिनमें Tata Motors was a surprise. Tata Motors was all over the news. बहुत बाद में, उससे पहले हमने उसको 270 से 290 के आसपास में बाय किया था और वो 520 के आसपास चला गया। हम लोगों ने मोल्टेक पैकेजिंग को बहुत पहले लिया, न्यूज़ में बाद में आया। गाइस यही है टाटा पावर के ऊपर वीडियो आपको बहुत पहले बना के दे दिया था, टाटा पावर की न्यूज़ बाद में आई, वो स्टॉक चल पड़े। तो ऐसे स्टॉक्स मैं आपको देता हूं अपने स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर सीखना है, प्रोफेशनल ट्रेडर बना है तो क्लास में आ सकते हैं, नहीं तो आप काम चलाइए इन वीडियो से और एंजॉय कीजिए, पैसा बनाने की कोशिश कीजिए। चलिए देखते हैं Nifty का इंपॉर्टेंट ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन लेवल 18,225 का। मतलब मैं बहुत क्लियर समझता हूं कि अगर 225 के ऊपर बाजार चलता है, सस्टेन होता है, तो ही बाजार में एक अच्छी खासी तेजी आएगी। देखने की कोशिश कीजिए बाजार गिरा कहां से, 18,600 के आसपास से बाजार ने टॉप बनाया था। जो इस कैलकुलेटर को यूज कर रहे हैं उनको मालूम है बहुत अच्छे से मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं, नहीं तो मैं आपको ही बताता हूं ये मेरा एक्सट्रीम टॉप हो जाता है। यहां से जब बाजार करेक्ट करता है तो कम से कम नीचे टारगेट 2 तक बाजार आता है अगर वो ब्रेकडाउन लेवल को तोड़ देता है। 18,225 को तोड़ा बाजार ने, हालांकि 18,600 के आसपास से ही गिरता हुआ रहा है बाजार। 20-30 पॉइंट को आप वेरिएशंस डाल सकते हैं गाइस, डिविएशन डाल सकते हैं, कोई भी भगवान नहीं है, कोई भी खुदा नहीं है। 18,630 से बाजार गिरा, 18,500 को तोड़ा, 18,360 को तोड़ा, और 18,225 को पार करने में उसको जान लगानी पड़ रही है। आप देखने की कोशिश कीजिए कल का जो लेवल था, चलिए एक बार सब चीजों को, सभी ड्राइंग्स को क्लियर कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए, अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए। अब यहां देखने की कोशिश करते हैं कि कल का क्या मार्क था। कल का हाई था 18,313, और आज का जो हाई है इसको मार्क कर अठारह हज़ार दो सौ पैंतीस, मतलब 225 एक मेजर रेजिस्टेंस लेवल हो गया आज के लिए। उसको क्रॉस नहीं किया, सस्टेन नहीं किया, 235 के आसपास गया, 10-20 पॉइंट तो कोई भी बाजार में कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ सस्टेन नहीं किया। नीचे में क्या बनाया देखिए, अच्छा हाई देखिए, कुछ दिन पहले जो हाई बनाया है 18,600 के आसपास का एग्जैक्ट हाई है, जहां से मैंने आपको कहा था 18,600 की जर्नी को कंप्लीट करके गिरना स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पे मैंने आपको कहा कि वो सेकंड लेवल तक कम से कम आना चाहिए, तो 17,950 तक उसको आना ही था, आना ही चाहिए था। अब यहाँ पे आया कि नहीं आया वो देख लेते हैं। चलिए लो मार्क करते हैं, सत्रह हजार नौ सौ अट्ठासी, nine eighty eight, nine fifty six के आसपास तक आना चाहिए था, वहां आया और वहीं से एग्जैक्ट बाउंस। क्लोजिंग कहां की है, 18,146 की, तो मतलब 18,090 को पार किया, 18,225 के आसपास का रेजिस्टेंस। तो बाजार में मेरी स्ट्रेटजी क्या रहने वाली है, मैं कैसे बाजार में काम करने वाला हूं। अगर बाजार 18,225 के ऊपर निकल जाता है तो 18,225 के नीचे मैं स्टॉप लॉस लेने वाला हूं। जो पोजिशनल ट्रेड करने वाले हैं वो 18,200 के आसपास का स्टॉप लॉस लगाएंगे और पोजीशंस को राइड करेंगे। बाजार बहुत वॉलेटाइल है, बाजार बहुत हाई पे चल रहा है, करेक्शंस आर इनएविटेबल, करेक्शंस कभी भी हो सकती हैं, corrections are always good for the market, आपको अच्छी वैल्यूएशंस मिल जाती हैं, बाजार अपने आप को एडजस्ट कर लेता है, तो आपको परेशान होने की, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। यहाँ देखिए इंट्राडे वालों के लेवल क्या रहने वाले हैं, 18,160 के ऊपर चलेगा तो हम बाय करेंगे, स्टॉप लॉस रहेगा 18,115 का, बहुत स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रहेगा और फर्स्ट टारगेट मेरा रहेगा जो रहेगा 18,200 के आसपास का मेरा फर्स्ट टारगेट मैं लेने वाला हूं। 18,225, 227 जो यहां से भी मैच कर रहा है और यहां से भी, this is the intraday wagon wheel, और यहां से मेरा पोजिशनल ब्रेकआउट 225 के ऊपर में आ जाएगा। बाजार में अच्छा खासा ब्रेकआउट, अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी 18,225 के ऊपर में बाजार अगर चलता है तो, और अगर चलता है तो आपको स्टॉप लॉस लेना ही होगा क्योंकि बाजार बहुत वॉलेटाइल है गाइस। यही ट्रेडर्स की जिंदगी है, अगर आप ट्रेडर्स बनना चाहते हैं आपको स्टॉप लॉस लेना ही होगा, राइट, ठीक है। तो now for Nifty, my positional, my intraday stop loss will be below 115 and if Nifty crosses above 225 I will take a buy call, otherwise I am keeping my positional stop loss very very strict stop loss at 18,090 level, 18,090 पे बहुत ही जबरदस्त स्टॉप लॉस लगाने वाला हूं, उसके नीचे बाजार चलेगा तो हम एक अच्छी खासी करेक्शन की उम्मीद देख सकते हैं। ये रहे Nifty के लेवल। अब चलते हैं bank Nifty के ऊपर में। Bank Nifty जैसा मैंने आपको कहा कि बहुत ही जबरदस्त ग्रीन कैंडल, पिछले 2-3 दिन से Bank Nifty कैसा परफॉर्म कर रही है आपके सामने है, ठीक है ना। एक higher low and higher high का पैटर्न बनाते हुए कहीं ना कहीं बॉटम 41,000 के आसपास का जो बॉटम Nifty ने Bank Nifty ने बनाया, 41,094 के आसपास का बॉटम बनाया, वहीं से Bank Nifty चल रही है। और जिसको आज ऊपर लेके जाने वाले जो ड्रैगर्स थे, जो खींचने वाले थे, जो पुलर्स थे, sorry that was ICICI bank and Axis Axis bank, और स्टेट बैंक ने भी उसका अच्छा खासा रोल दिया, 1% वो भी बढ़ा। हमने स्टेट बैंक की वीडियो भी अगर आपको मालूम हुआ 430 के आसपास में मैंने आपको यूट्यूब के ऊपर में आपको वीडियो दे दी थी। अगर आपको ऐसी वीडियोस चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन रखिए ताकि हम रोज किसी न किसी तरीके से हमसे मिल सकें, इंफॉर्मेशन शेयर कर सकें। चलिए देखते हैं Bank Nifty कैसा परफॉर्म कर रही है, कैसा चल सकती है। यहां से देखिए एक बॉटम बनाया Bank Nifty ने, पकड़ने की कोशिश करते हैं क्या बॉटम रहा, 41,088 के आसपास का बॉटम रहा और वहीं से bank Nifty क्लोज हुई 41,349 के आसपास में। अगर डेली चार्ट पे देखने की कोशिश करें तो कैसा परफॉर्म हुआ, लगातार Bank Nifty एक अप ट्रेंड में। अगर आपको याद होगा, इस मैंने बहुत पहले एक बार आपको वीडियो दी थी कि 36,000 के ऊपर Bank Nifty जिस दिन चलेगी उस दिन Bank Nifty आपके पकड़ में नहीं आएगी। This was the level जहां मैंने आपको पहले भी मैं वीडियो दे चुका हूँ। 36,000 के आसपास का जो लेवल था, this was the breakout level. मुझे मालूम नहीं कितने लोगों ने इसको देखा, चैनल पर रहेंगे तो शायद वीडियो मिल पाएगी, इंफॉर्मेशन भी मिल ही जाएगी। अच्छी खासी बुलिश कैंडल, एक अच्छा खासा अप ट्रेंड Bank Nifty में अभी भी दिखता हुआ, supported by the volumes. Guys look at the volumes. जहां Nifty में सेलिंग दिखाई दे रही है वहां Bank Nifty के बैंक्स के शेयर जो अटके हुए थे बहुत टाइम से, वहां बैंक चल रहा है। Nifty के स्टॉक नीचे लेके आ रहे हैं बट बैंक ऊपर जा रहा है। तो Bank Nifty के लेवल्स क्या हो सकते हैं गाइस, चलो समझने की कोशिश करते हैं। आज की Bank Nifty की जो लेवल्स हैं, जो वैल्यू है, जो क्लोजिंग है, that is 41,342। 41,342 को अगर हम देखने कि आज का क्या लेवल हो सकता है, तो यहाँ पे गाइस Bank Nifty ब्रेकआउट में चल रही है। 41,200 के बाद एक ब्रेकआउट हो गया था। नेक्स्ट लेवल है 41,412 जिसके आसपास हमने आज अचीव किया है और ऊपर में हमारा रेजिस्टेंस रहेगा 41,616 का एक मेजर रेजिस्टेंस रहने वाला है। तो जो भी Bank Nifty को लेके गए हैं उनको बहुत ही स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा, बहुत ज़बरदस्त स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा 41,209 के आसपास का। अगर इसको ब्रेक करती है तो 40,800 के आसपास Bank Nifty ड्रैग हो सकती है, नीचे गिर सकती है। इंट्राडे वालों के लिए स्टॉप लॉस रहेगा 41,308 रुपीस का, रेजिस्टेंस रहेगा 40,375 का। 375 से ऊपर चलती है तो हम पहला टारगेट लेके चलेंगे 41,432, जो हमारा टारगेट वन स्विंग का टारगेट भी अचीव हो जाएगा। अगर इसके ऊपर चलती है, क्रॉस करती है, तो हमारा 41,616 इनएविटेबल है, ये आएगा ही आएगा। टी टू के आसपास हम जाएंगे, टी सिक्स जो हमारा इंट्राडे का लेवल है ये हमारा अचीव होने वाला है। तो गाइस यहाँ पे जो भी इंट्राडे स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं उनके लिए 41,306 का लेवल है। जो पोजिशनल स्टॉप लॉस लेना चाहते हैं उनके लिए स्विंग स्टॉप लॉस रहेगा 41,209। गाइस उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और चैनल को ग्रो कराने के लिए आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है गाइस, तो प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर बनता है, जितने भी लोग देखें लाइक जरूर दबाएं, कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें और वीडियोस के साथ बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि टाटा पावर जैसा बेस्ट ईवी शेयर आप जाके देखिए, टाटा पावर की मैंने जिक्र किया है यहाँ पे। उससे पहले मैंने आपको इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस दो सौ रुपए के आसपास, 220 के आसपास बाय करने के लिए कहा था। राकेश झुनझुनवाला ने भी बाइंग इसमें की जा रही है, बता रहे हैं, बट बहुत लेट, हम उससे पहले ही इसको एंटर कर चुके हैं और हमने डीएलएफ में भी आपको बहुत अर्ली एंट्री आपको दिलाई थी। सेवन मोनोपोली शेयर्स में आईआरसीटीसी हमने 3600 के आसपास आपको एक महीने पहले ही दे दिया था और वहां से 6300 के लेवल चले गए। तो गाइस ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल के साथ बने रहें। वीडियो जब भी आएंगी जबरदस्त आएंगी, आपके लिए कुछ ना कुछ लेके आएंगे। Thank you so much for watching this video. Take care, bye, good night, जय हिंद।